नमस्कार प्यारे साथियों, Gyansindhu Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Bharat Mahima की मांग थी, कई बच्चों ने हमसे कॉल करके कहा, कई बच्चों ने बहुत ज्यादा कमेंट की। हालांकि ये वीडियो पहले मैं दे चुका था, लेकिन वो कह रहे थे थोड़ा सा और इंप्रूव करके थोड़ा सा और जबरदस्त तरीके से आप दीजिए बुक से। तो चलिए बुक से आज पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। स्टार्ट करते हैं। चलत पयादे खात फल, पिता दीन तजिराजु, जात मनावन रघुबरही, भरत सरिस को आजु। प्रसंग उस समय का है, प्रसंग उस समय का है जब भगवान राम वनवास के लिए प्रस्थान करते हैं तो भरत वो रास्ते में रुकते हैं, तो भरत उनको मनाने के लिए वहां पर जाते हैं और उसी प्रसंग का वर्णन यहां पर गोस्वामी तुलसीदास जी ने किया है। आपकी पाठ्य पुस्तक में है, इसलिए आपको पढ़ना है तो कायदे से आप सभी लोग एक बार सभी शेयर कर दीजिए, फिर मैं कायदे से स्टार्ट करता हूं, है ना। बहुत मेहनत करनी है आज आपको भी और हमें भी। लंबी क्लास है ये, ठीक है, लंबी क्लास है और टिकना है आप सभी को। आप नहीं टिकेंगे तो भैया हम भी नहीं टिकेंगे। अगर आप बीच से भगे तो हम भी बीच से क्लास छोड़ के भाग जाएंगे। हाँ, आधी पढ़ाएंगे। अगर पूरी पढ़ने हैं तो पूरी क्लास में आप सभी लोग एक एक मीनिंग के अर्थ के साथ जुड़े रहिए। तो तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में लिखा, तो ये जो प्रसंग है ये भरत की भाई की भक्ति को प्रस्तुत कर रहा है। इस प्रसंग में भाई की भक्ति कितनी प्रगाढ़ है, कितनी उत्कट भक्ति है भरत की राम के प्रति, उसको दर्शाया गया है। राम को पिता के द्वारा वनवास दिए जाने के बाद भरत उनको बुलाने के लिए पैदल ही जंगल की ओर जाते हैं और देखिए उनका भ्रातृ प्रेम इतना जबरदस्त है, आदर्श है, अनुकरणीय है। हम सभी को उनके, उनके जैसे भ्रातृ प्रेम को सम्मान देना चाहिए और वैसा ही उनका ही अनुकरण करना चाहिए। इसीलिए तुलसीदास जी ने कहा है कि भरत सम भाई हुए, हुए हैं न होंगे, यानी न भरत जैसे भाई हुए हैं और न होंगे। ठीक है, चलिए भैया तो स्टार्ट करते हैं Bharat Mahima। तो इसका संदर्भ वगैरह सब आप लिख ही लेंगे। अच्छा देख लेते कितने लोग जुड़े हैं, पहले बताओ जुड़े कितने लोग हैं। ये कम संख्या में जब जब जुड़ते हैं तो हताशा होती है। तो चलत पयादे, एक एक जबरदस्त कायदे से मीनिंग समझिएगा। चलत पयादे, पयादे का अर्थ समझते हो? पैदल। चलत पयादे खात फल, पैदल चलते हैं। पयादे का अर्थ क्या है? पयादे का अर्थ है पैदल। चलते कैसे हैं? पैदल चलते हैं। चलत पयादे और खात फल, फलाहार करते हैं। पिता दीन तजिराजु, यानी भरत जी पिताजी के दिए हुए राज्य को त्याग दिया है। चलत पयादे, अब पैदल जा रहे हैं, फल फूल ही खाते हैं, कंदमूल फल का ही भोग करते हैं, है ना। हमारे साथ जुड़े हुए हैं गरिमा वर्मा, पलक पांडे, रितेश प्रजापति, आशीष यादव, आशीष गुप्ता, दिव्यांश त्रिपाठी, टेक सुमित कहते हैं माय फेवरेट क्लास है, चलिए जुड़े रहिए। दिलीप गौतम, बीच बीच में आप सबकी कमेंट हम लेते रहेंगे। बहुत बढ़िया चैप्टर है शिवांगी यदुवंशी जी। चलिए, तो पैदल चलते हैं, खात फल फलाहार करते हैं, पिता दीन तजराज, और पिताजी के राज्य को भी त्याग दिया। बोले ले अपना राज्य ले, मुझे नहीं जरूरत है। अरे मेरा भाई जब नहीं रहेगा तो हम इस राज्य को क्या करेंगे? तो चलत पयादे, पैदल चलते हैं, खात फल फलाहार करते हैं। यानी अब आप देखिए, आप जब उपवास व्रत रखते हैं तभी फलाहार करते हैं, लेकिन भरत जी भाई राम के वियोग में ही क्या फल खाते हैं, उपवास रखते हैं। और पिता दीन तजराज, पिताजी का दिया हुआ राज्य त्याग दिया। वो भाई देखिए उस समय का और इस समय का भाई देखिए, एक महाभारत का भी भाई था जो भाई को काट रहा था, और एक ये रामायण का भाई है। इसीलिए हमारा आदर्श हमारी रामचरितमानस है। जात मनावन, अब देखिए मनावन, मनावन अर्थात मनाने के लिए, प्रसन्न करने के लिए, रघुबर ही यानी कि रघुबर भगवान श्री राम को मनाने के लिए भरत जा रहे हैं। भरत सरिस को आज, सरिस माने समान, यानी इनके समान आज कौन है? भरत जो है, सरिस मीन्स होता है समान, भरत के समान आज कौन है? अर्थात कोई नहीं। जो भगवान राम को मनाने जा रहे हैं उनके समान कौन है? कोई नहीं। दो दो पंक्तियां पढ़ेंगे, दो दो का अर्थ बताएंगे, ठीक है। चलिए, भायप भगति भरत आचरनु, कहत सुनत दुख दूषण हरनु। जो किछु कहब तोर सखी सोई, राम बंधु अस काहे न होई, राम बंधु अस काहे न होई। भायप, भायप का मतलब होता है भाईपना। भायप का अर्थ क्या होता है? भाईपना। भगति, भाईपना और भगति, भरत आचरणु और भरत का आचरण।
भरत जी का भाईपना भक्ति और इनका आचरण, आचरणु आचरण, भरत जी की भक्ति, भरत जी का भायप यानी भाईपना, भायप मतलब भाईपना, और भरत भगति, भरत भरत जी की भाई के प्रति भक्ति, भरत आचरणु और भरत जी का आचरण। कहत सुनत दुख दूषण हरनु, मात्र कहने और सुनने से, कहत सुनत दुख दूषण हरनु, मात्र कहने और सुनने से दुख और दूषण, दूषण अर्थात दोषों को हरने वाला है। मात्र आप इसका वर्णन कीजिए तो आपके सारे दुख दूर हो जाएंगे। जो किछु कहब, तुलसीदास जी कहते हैं कि देखिए वहां पर दो सखियां बातें कर रही हैं, तो कहते हे सखी जो किछु कहब, मैं जो कुछ कहूंगी। देखिए ग्राम वधुएं हैं, खड़ी वार्तालाप कर रही हैं कि भाई ये जो भरत जा रहे हैं सामने पड़ोस में, ये जो भरत जा रहे हैं ना, इनकी जो महिमा का वर्णन है, अगर हम सब महिमा का वर्णन करें तो कहते सुनते, कहते कहने सुनने में ही है ना। हाँ बिल्कुल पलक पांडे, बिल्कुल डेली अब लाइव होगी, कोई दिक्कत नहीं है। जब तक आपका काव्य और आपकी आपका सिलेबस पूरा नहीं जाता मैं डेली क्लास लूंगा, ठीक है। तो जे कुछ जे जो कुछ कहब, जो कुछ मैं कहूंगी, थोर सखी होई, वह थोड़ा ही होगा। यानी उनके संबंध में भरत के, भरत से रिलेटेड जो कुछ मैं कहूंगी, जो किछु कहब, जो कुछ मैं कहूंगी, थोर सखी होई, हे सखी वह थोड़ा ही होगा। यानी मैं तनिक ही कह सकती हूं, मैं उनका वर्णन तो बहुत बड़ा है, लेकिन जो कुछ भी कहा जाए उनके विषय में वह थोड़ा ही है, थोड़ा ही है, मतलब जो भी कहा जाए वो थोड़ा ही है, क्योंकि इतना उनका वर्णन कर किया जाए तो लाखों ग्रंथ भर जाएंगे। राम बंधु अस काहे न होई, वो राम जी के भाई हैं, भगवान राम के बंधु, राम बंधु राम के भाई हैं, अस ऐसे काहे क्यों न होई, क्यों न हो, क्योंकि वो भगवान राम के भाई हैं, तो फिर ऐसे क्यों न हो, हैं, ऐसे क्यों न हो। हम सब सानुज भरत ही देखे, भईन धन्य जुबती जन लेखे, सुनी गुण देखी दशा पछताही, कै कई जननी जोगु सुत नाही। अब सखियां आपस में बातें कर रही हैं क्या कि हम सब सानुज, सानुज माने सानुज अपने छोटे भाई शत्रुघ्न के साथ, हम सब छोटे भाई शत्रुघ्न के साथ, स अनुज, अनुज माने छोटा भाई, तो हम सब सा अनुज, अनुज मतलब छोटे भाई शत्रुघ्न के साथ भरत ही देखे, भरत जी के दर्शन किए, हम लोगों ने भरत जी को देखा, और भईन धन्य, हम सभी लोग धन्य हो गए। जुबती जन लेखे, जुबती जन लेखे, यानी हम धन्य हो गई, बड़भागिनी हो गई और स्त्रियों की गिनती में आ गई। युवती, युवती माने युवती, ठीक है, युवती, और युवती मतलब स्त्रियां। हम लोग भईन धन्य, हम युवतियां धन्य हो गईं। जन लेखे अर्थात लोगों की निगाह में आ गई, यानी कि हम गिनती में आ गई। जन लेखे माने लोक गिनती में आ गई हम लोग। सुनी गुण देखी दशा पछिताही, और कैकई जनन जोग सुत नाही। वो क्या कह रही हैं? सुनी गुण, अरे इस प्रकार भरत जी के गुणों को सुन करके, इस प्रकार भरत जी के गुणों को सुन करके सुनी गुण देखी दशा पछिताही, और उनकी दशा देखकर सारी स्त्रियां पछता रही हैं। कैकई जनन जोग सुत नाही, और वह यह कह रही हैं कि कैकेयी के जन्म, कैकई जनन अर्थात कैकेयी के पैदा करने योग्य यह सुत नहीं था, यानी माता कैकेयी जैसी, कैकेयी जैसी माता के योग्य यह नहीं है। कहती हैं स्त्रियां कि भैया ये कैकेयी को, कैकेयी के गर्भ से जन्म लेने योग्य नहीं था, क्योंकि कैकेयी इतनी भाग्यशाली कहां, ऐसा स्त्रियां कहती हैं। फिर आगे देखिए, आगे क्या है। को कह दूषनु रानी नाहिन, विधि सब कीन हमई जो दाहिन। कहा हम लोक वेद विधिहीनी, लघुतिय कुल कर तूत मलिनी। बसहि कुदेश को गाँव कुबामा, कहाँ यह दरसु पुण्य परिणामा। अस अनंदु अचरिजु प्रतिग्रामा, जनु मरुभूमि कलप तरु जामा। जनु मरुभूमि कलप तरु जामा। जनु लगने से यहाँ पे उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया है, ठीक है, उत्प्रेक्षा अलंकार यहाँ पर हो गया है। तो चलिए यहां फिर से देखते हैं कि को कहा दूषण, कोई कहती है दूषण अर्थात दोष रानी ही नाहिन, रानी का इसमें कोई दोष नहीं है। विधि अर्थात भाग्य ने सब कीन, भाग्य ने जो कुछ सब किया है, हमई जो दाहिन, ये तो सब भाग्य का खेल है, ये सब विधाता ने ही किया है जो हमारे अनुकूल है। दाहिन का देखिए, दाहिन के दो अर्थ यहां निकल सकते हैं, लेकिन यहां पर दाह माने जलना भी होता, जलाना भी होता, दाह माने जलाना होता है, दाहन करना, लेकिन यहां पर दाहिन माने अनुकूल, ये ध्यान रखना, दाहिन का अर्थ यहां पर है अनुकूल। विधि सब कीन हमई जो दाहिन, यानी हमारे जो कुछ ब्रह्मा ने किया वो मेरे अनुकूल है। भाई ये इतनी दूर रहते थे अयोध्या में, हम लोग इतनी दूर रहती थी, अगर अगर दोष रानी का नहीं हम देंगे, ये तो विधाता ने किया है, वरना हम लोगों की कहाँ ये औकात थी कि भाई प्रभु भरत जी के, प्रभु श्री राम के दर्शन करती है। आज ये देखिए भाग्य हमारे हैं कि भाई भरत के साथ में भरत के साथ में शत्रुघ्न के भी दर्शन हो रहे हैं, है ना। तो ये ये हमारे भाग्य हैं। तो वो कहती हैं कि कोका दूषण, कोई सखी उनमें से कहती है कि जो दोष है, दोष है वो रानी का नहीं है। विधि अर्थात ब्रह्मा ने, भाग्य ने सब कीन, ये तो सब भाग्य विधाता का किया हुआ है जो हमारे अनुकूल है। जो हम ही जो दाहिन, हम ही जो दाहिन मतलब हमारे जो अनुकूल है। कहा हम लोक वेद विधिहीनी, अरे हम तो लोग जो हैं, कहां तो हम लोग वेद दोनों की विधि मर्यादा से हीन है। कहां हम लोक और वेद विधि की मर्यादा से हीनी माने नीची हैं, अर्थात हम लोग नीचे कुल की स्त्रियां हैं, हमें वेद भी पढ़ना नहीं, कहते हैं स्त्री शूद्र को वेद नहीं पढ़ना चाहिए, तो हम लोग तो एक तो निम्न जाति की हैं और वेद विधि सबसे हीन है, हमें कोई ना तो वेद पढ़ने देता है, ना तो विधि पूर्वक पूजन करने देता है, ना तो इस संसार में हमारी कोई मान्यता। तो कहती हैं, अपने आप को हीन भावना महसूस करते हुए कहती हैं स्त्रियां कि कहाँ हम लोक वेद विधिहीनी, हम तो लोक यानी संसार में, हम तो इस लोक और वेद दोनों विधियों से हीन हैं, दोनों विधियों यानी दोनों मर्यादा से हीन हैं। और लघुतीय कुल करतूति मलूनी, लघु माने छोटी सी, छोटे कुल की स्त्रियां हैं, लघुतीय कुल छोटे कुल की स्त्रियां हैं, और कुल करतूति मलिनी, हम तो बहुत ही हमारा कुल और करतूत दोनों से मलिन, हम लोग तुच्छ स्त्रियां हैं। ठीक है, लघुतीय, तीय माने होता है स्त्रियां, कुल माने वंश से, करतूत माने कारनामों से, कार कर्म से और वंश से हम सब मलिन हैं। हम स्त्रियां जो हैं, एक तो हम सब स्त्रियां तुच्छ वंश से और करतूत से मलिन हैं, हम तुच्छ स्त्रियां हैं। बसही कुदेश, हम लोग निवास करते हैं कुदेश माने खराब देश में, कुगांव माने बुरे गांव में, कुबामा माने खराब स्त्रियां हैं। हम जो खराब स्त्रियां, कुबामा का अर्थ होता है खराब स्त्रियां, ठीक है। तो वो कहती हैं कि बसही कुदेश कुगांव कुबामा, हम जो बुरे देश में यानी जंगली प्रांत में रहते हैं, बुरे गांव में बसते हैं, ठीक है, हम नीच स्त्रियां हैं। कुबामा माने खराब स्त्रियां हैं, नीच स्त्रियां हैं। कहाँ यह दरसु पुण्य परिणामा, और ऐसा मतलब वो कहते हैं हम तो बहुत बुरी स्त्रियां हैं, कहाँ ये तो, और कहाँ यह महान पुण्यों का परिणाम स्वरूप इनका दर्शन, कहां यह दरसु और कहां इनका दर्शन, पुण्य परिणामा, पुण्य के परिणाम स्वरूप कहां इनका दर्शन। पहले तो दर्शन हमें, हमें इनका मिलना ही नहीं था, मतलब हम लोग ऐसे नीच क्वालिटी की स्त्रियां हैं, हमें तो दर्शन के दुर्लभ थे, लेकिन ये तो पुण्य का परिणाम है जो इनके दर्शन हो रहे हैं। अस आनंदु अचरिजु प्रतिग्रामा, ऐसा आनंद और ऐसा अचरज, अचरज माने आश्चर्य प्रत्येक ग्राम में है, ठीक है, ऐसा ही आनंद और ऐसा ही आश्चर्य प्रत्येक गांव में हो रहा है। और मानो ऐसा लग रहा, जानो मानो ऐसा लग रहा है मरुभूमि अर्थात मरुस्थल में, मरुभूमि में कल्प तरु कल्प वृक्ष जामा माने उग आया हो, ऐसा लग रहा है जैसे मरुस्थल में कल्प वृक्ष जमाया हो। फिर देखिएगा दूसरा दोहा है, तेहि बासर बसी प्रात ही चले सुमिरि रघुनाथ, राम दरस की लालसा भरत सरिस सब साथ, भरत सरिस सब साथ। तो तेहि बासर, तेहि माने उस, बासर माने दिन में, बसी माने निवास करके, रुक करके, ठहर करके, प्रातः ही प्रातः काल ही चले, सुमिरी स्मरण करके रघुनाथ अर्थात भगवान श्री राम का उस रात वहीं पर ठहर करके, उस बासर, बासर माने दिन होता है, ठीक है, तेहि बासर बस प्रातः ही, उस दिन वहीं पर निवास करके और रात्रि व्यतीत करके प्रातः ही भगवान श्री राम रघुनाथ का स्मरण करके चले। राम दरस की लालसा, राम के दर्शन की लालसा मन में है। भरत सरिस सब साथ, भरत के साथ सभी हैं। यानी कि वो कहते हैं, क्या कहते हैं, समझ में आया नहीं क्या आपकी? अगर नहीं आया है तो एक बार कमेंट कर दीजिए कि उस तेही बासर बसी प्रात ही, यानी उस बासर, उस दिन, उस दिन वहीं ठहर कर और अगले दिन प्रातःकाल रघुनाथ जी का स्मरण करके, भगवान राम का स्मरण करके आगे चले। और साथ के सब लोगों को भी भरत के समान ही रामचंद्र के दर्शन की आशा लगी हुई है। राम दरस की लालसा भरत सरिस सब साथ, यानी जो सब साथ में हैं, सब जो साथ में हैं, भरत के समान ही उनके भी राम दर्शन की लालसा है, इच्छा है। फिर देखिएगा, अब देखिए, मंगल सगुन हो ही सब कहू, फर कहीं सुखद बिलोचन बाहू, भरत ही सहित समाज उछाहू, मिली है रामो मिटई दुख दाहू, मिली है राम मिटई दुख दाहू। मंगल सगुन अर्थात मंगल सगुन सबको मंगल सूचक शगुन हो रहे हैं, हो ही सब काहू। सब काहू माने सबको मंगल सूचक सगुन हो रहे हैं। और फरकहीं सुखद, सुख देने वाले, बिलोचन माने नेत्र, बाहु माने भुजाएं, सबके नेत्र और भुजाएं, सबके नेत्र और भुजाएं। कहा जाता है कि पुरुषों का दाहिना नेत्र और स्त्रियों का बायां नेत्र शुभ माना जाता है फड़कना। तो कहते हैं सुखद यानी सुख देने वाले, शुभ नेत्र ही और शुभ बाहु, भुजाएं और नेत्र सबके फड़क रहे हैं। ठीक है, सबकी भुजाएं और सबकी नेत्र फड़क रहे हैं, मंगल शकुन हो रहा है। और भरत ही सहित समाज उत्साहु, भरत के साथ समाज भी उत्साह में है कि मिली है राम, रामचंद्र जी मिलेंगे, मिटी ही दुख दाहू, और हमारे दुख और दाह सब मिट जाएंगे। क्या दुख और दाह सब मिट जाएंगे। करत मनोरथ जस जिय जाके, जाहि सनेह सुरा सब छाके। शिथिल अंग पग मग डगी डोलहि, बिहवल बचन प्रेम सब बोलहि, बिहवल बचन प्रेम बस बोलहि। राम सखाते ही समय दिखावा, शैल शिरोमणि सहज सुहावा। जासु समीप सरित पय तीरा, सीय समेत बसई दो बीरा। देखी करई सब दंड प्रणामा, कही जय जानकी जीवन रामा। प्रेम मगन अस राज समाजू, प्रेम मगन अस राज समाजू। जनु फिरी अवध चले रघुराजू। समझिए कि करत मनोरथ, मनोरथ माने इच्छाएं, मन कामनाएं, मनोकामनाएं। जस माने जैसी जिय जाके, जिसके जिय में जैसे मनोरथ हैं, जिसके जिय में जैसे मनोरथ हैं, जिसके जी में जैसा मनोरथ है वो वैसा ही मनोरथ कर रहा है। और जाहि स्नेह सुरा सब छाके, सब स्नेह रूपी मदिरा से छके हुए हैं। स्नेह माने प्रेम, तो प्रेम रूपी सुरा मीन्स मदिरा, प्रेम रूपी मदिरा से सब छके हुए हैं। शिथिल अंग पग मग डगी डोलही, शिथिल अंग, सभी के अंग पैदल चलने के कारण ढीले पड़ गए हैं। क्या सभी के अंग पैदल चलने के कारण ढीले पड़ गए हैं? शिथिल अंग पग मग डग डोलही, तो सबके अंग शिथिल हैं, रास्ते में पैर डग डगमगा रहे हैं। और बिहवल होकर के बचन प्रेम बस बोलत, प्रेम बस बिहवल होकर के सभी लोग वचन बोल रहे हैं, यानी सबका गला भर आया है प्रेम में, सभी भगवान राम के प्रेम में सराबोर हैं, सभी के अंग शिथिल हैं। पग मग, मग माने रास्ते में, पग माने पैर, डग माने डगमगा कर ही डोल रहे हैं। बिहवल वचन और प्रेम बस बोल, प्रेम के वश होकर के बिहवल वचनों के साथ बोल रहे हैं। ठीक है, तो राम सखा ते ही समय दिखावा। तो राम के जो सखा हैं, राम सखा कौन है अब ये समझिए, राम सखा निषाद राज गुह हैं। तो राम सखा जो निषाद राज गुह हैं, ते ही समय, उस समय उन्होंने दिखाया शैल शिरोमणि सहज सुहावा। शैल शिरोमणि माने पर्वतराज, पर्वतों का शिरोमणि, शैल शिरोमणि मतलब पर्वत शिरोमणि। कामदगिरि पर्वत की बात यहां पर की जा रही है। कामदगिरि पर्वत सहज सुहावा, सहजता के साथ सुशोभित हो रहा है, यानी स्वाभाविक ही सुहावना जो है, सहज रूप से ही जो सुशोभित है, सहज रूप से ही जो सुहावन है, ऐसे शैल शिरोमणि पर्वतराज कामदगिरि पर्वत को दिखाया। कहा देखो वो कामदगिरि पर्वत नजर आ रहा है, ए भाई देखो भरत, वो कामदगिरि पर्वत नजर आ रहा है जो कि शैल शिरोमणि है और सरस स्वाभाविक रूप से सुशोभित हो रहा है। जासु समीप, उसी के समीप, सरित माने नदी के पय, माने नदी के पय, पय मतलब होता है जल, नदी के जल के तीरा माने किनारे, नदी के जल के किनारे सीय समेत बसहि दो बीरा। जो कक्षा 12 के लोग अगर जुड़े हैं तो मैं उनसे बता दूं कि उनका सिलेबस पूरा हो चुका है 21-22 के लिए, आराम से प्लेलिस्ट देखते रहें, कोई झंझट नहीं है, चुपचाप आराम से देखते रहो। बाकी मैं आपको कॉपी राइटिंग और मॉडल पेपर्स, अर्धवार्षिक पेपर्स और प्री बोर्ड पेपर सभी देता रहूंगा, टेस्ट वगैरह लेता रहूंगा। ओके, फिर देखिएगा सीए समेत बसही दो बीरा, तो कहते हैं जासु समीप, और उसी उसी के समीप, जासु माने उसी के, किसके, उसी पर्वत के समीप और उसी पयस्विनी नदी के तट पर। पयस्विनी मतलब, पयस्विनी मतलब नदी होता है, तो उसी पयस्विनी के तट पर सीता जी के साथ, जासु समीप उसी नदी के किनारे, सीय समेत सीता जी के साथ बसही दो बीरा, दोनों वीर दोनों भाई निवास कर रहे हैं। तो देख करई सब दंड प्रणामा। अब ऐसा देख देख करके उस पर्वत राज को ही देख करके सभी दंडवत और प्रणाम करने लगे। कही जय जानकी जीवन रामा, क्या कह करके प्रणाम करने लगे, जानकी जीवन भगवान श्री रामचंद्र की जय। कही जय जानकी, जानकी जीवन भगवान राम की जय, जानकी जीवन भगवान राम की जय करते हुए सभी दंड और प्रणाम करने लगे। प्रेम मगन अस राज समाजू, प्रेम में ऐसा मग्न राज और समाज है, जनु फिर अवध चले रघुराजू। ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो आज ही अवध अर्थात अयोध्या को वापस भगवान श्री राम रघुराज वापस जा रहे हैं। इस प्रकार में प्रेम में मगन हो गया है। ऐसा राज समाज जो अयोध्यापुरी का है वो प्रेम में इस प्रकार मगन है, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मानो आज ही भगवान राम अयोध्या को वापस जा रहे हैं। क्या आज ही अयोध्या को वापस जा रहे हैं, ऐसा प्रतीत हो रहा है। ठीक है, चलिए फिर आगे देखिए। तो भरत प्रेम तेहि समय जस, तस कही सकई न सेसु, और कभी ही अगम जिमि ब्रह्म सुखु, आह मम मलिन जनेसु। वाह, क्या वर्णन है इस दोहे में। कहा कि भरत प्रेम तेहि समय जस, भरत जी का उस समय जैसा प्रेम था, भरत प्रेम, भरत का प्रेम तेहि समय, उस समय जस जैसा था, तस वैसा कही सकई न शेषु। शेषु का अर्थ जानते हो? शेष नाग भी, शेष जी भी, शेष जी भी वैसा नहीं कह सकते। यानी भरत का प्रेम उस समय जैसा है वैसा शेष नाग भी वर्णन, शेष जी भी वर्णन नहीं कर सकते। कभी ही अगम, और कवियों के लिए तो वो अगम है ही, वैसा ही अगम है। और कवियों के लिए, कवियों के लिए तो अगम जिमि, वैसा ही, जिमि माने जैसा, जिमि माने वैसा ही, जिम माने ज्यों, ब्रह्म सुख, कवियों के लिए तो उसी प्रकार वो अगम है जैसे ब्रह्म सुख। अहम अहंता मम मलिन जनेसु, ममता से मलिन मनुष्यों के लिए ब्रह्मानंद, जैसे अहंता ममता से अहमम, अहमम माने अहमता, अहमम माने अहम माने जैसा अहंता यानी अहंकार करने वाले, और मम ममता से मलिन, ठीक है, ममता से मलिन, मम माने ममता से मलिन, जनेसु माने लोगों के लिए है। जय कवियों के लिए उसी प्रकार अगम है। भरत जी का प्रेम उस समय ऐसा है कि उसका वर्णन शेष जी भी नहीं कर सकते, और कवियों के लिए उसी प्रकार, जिम माने उसी प्रकार जैसे ब्रह्म सुख, उसी प्रकार अगम है जैसे ब्रह्म सुख, जैसे ब्रह्म सुख अहंता और ममता रहित, ममता मलिन, मम मलिन माने ममता मलिन, ममता रहित, जनेसु माने लोगों के लिए है। ठीक, आगे देखो।
तो सकल स्नेह शिथिल रघुबर के, गए कोस दुई दिन कर ढर के। समझिए, बहुत बहुत आनंददायक रामचरित मानस, रामचरित मानस का आनंद हृदय तल तक पहुंचता है। इसलिए रामचरित मानस को आप सभी लोग कायदे से पढ़िएगा, ठीक है। तो देखिएगा क्या लिखा है, लिखा क्या है, लिखा है सकल स्नेह शिथिल रघुबर के, गए कोस दुई दिन कर ढर के, जलु थलु देखी बसे निसि बीते, कीन्ह गवन रघुनाथ पीरीते। उहाँ राम जरजनी अब शेषा, जागे सिय सपन असु देखा, सहित समाज भरत जनु आए, नाथ वियोग ताप तन ताए। अब देखिए, सकल स्नेह शिथिल रघुबर के, सकल माने संपूर्ण, स्नेह माने प्रेम में, शिथिल माने शिथिल हैं, ढीले हैं, रघुबर के, रघुबर के प्रेम में सभी शिथिल हैं। और गए कोस दुई, दो कोस ही दिनकर ढरके, अर्थात सूर्यास्त तक मात्र दो ही कोस चले, ठीक है। दिन भर में दो ही कोस चल पाए, क्योंकि इतना बेहवल शरीर वाले हैं, भगवान राम के प्रेम में शिथिल हैं। तो गए कोस दुई, दो कोस ही गए दिनकर ढरके, अर्थात सूर्य के ढलने तक मात्र दो ही कोस चले। जल थलु देखी बसे निसि बीते, जल और थल देख करके बसे माने ठहर गए, निसि बीते। तो जल और थल का, जल और स्थल का बढ़िया सा सुपास देख करके, बढ़िया सा अवसर देख करके वहां पर रुके और निस बीते, रात्रि के बीत जाने पर कीन्ह गमन, और रात्रि के बीत जाने पर कीन्ह गमन माने चल पड़े रघुनाथ प्रीते, भगवान राम के प्रेम में फिर चलने लगे। अब ये तो बात इधर की थी, अब प्रसंग देखिए उधर राम, तो उहाँ राम रजनी अवशेखा, ठीक है, उहाँ माने वहां, वहां कहाँ, कामदगिरि पर्वत के पास नदी के तट पर जहां निवास कर रहे हैं। तो वहां पर रामचंद्र जी रजनी अवशेषा, अर्थात अभी रात बाकी थी, ब्रह्म मुहूर्त से पहले ही जाग पड़े, ठीक है, जगने से पहले ही जग गए, रात बीती नहीं थी अभी, फिर भी राम उधर क्या हुआ, वहां राम रज, रजनी अवशेषा, रात्रि रह जाने पर ही, रात्रि रह जाने तक ही जागे, जाग पड़े और सिंह सपन अस देखा।
ठीक है, तो वहां रघुनाथ जी जाग पड़े और जब जब वहां जाग पड़े तो क्या सपन अस देखा, तो रात को सीता जी ने ऐसा स्वप्न देखा। ठीक, मतलब रात शेष रह गई तभी भगवान राम जाग पड़े। तो अब सीता जी ने जागे तो जगे जब तो देखा कि सीता सीए सपन अस देखा, सीता जी ने ऐसा स्वप्न देखा कि सहित समाज, समाज के साथ भरत जनु आए, भरत लोग समाज के साथ आए हैं और नाथ वियोग ताप तन ताए, और भगवान राम के वियोग में, नाथ स्वामी आपके वियोग में ताप तन ताए, यानी कि तप्त शरीर वाले हैं, अर्थात अर्थात आपके वियोग के ताप से जले हुए शरीर वाले हैं, आपके वियोग के ताप अग्नि से उनका शरीर संतप्त है, ऐसे आए। ठीक है, तो सकल मलिन मन दीन दुखारी, देखी सासुआन अनुहारी, सुनिसिय सपन भरे जल लोचन, भये सोच बस सोच विमोचन, लखन समीप या नी लखन सपन यह नीक न होई, कठिन कुचाह सुनाई कोई, अस कही बंधु समेत नहाने, पूजी पुरारी साधु सनमाने। समझिए कि अब वो सीता जी अपने सपने के बारे में बता रही हैं। क्या बता रही हैं कि भैया ऐसा है, हमने सपना देखा तो समाज के साथ भरत आए हैं, उनके साथ तमाम लोग आए हैं, और आप हे नाथ आपके वियोग में संतप्त शरीर वाले हैं, आपके वियोग की अग्नि में जलकर संतप्त शरीर वाले हो गए हैं। और सकल मलिन, सकल मलिन मन, सकल सकल मलिन मन दीन दुखारी, संपूर्ण सकल माने सभी लोग, मलिन मन, मलिन मन वाले हैं, दीन और दुखी हैं। देखी सासु, और सासुओं को भी हमने देखा, कैकेयी सुमित्रा और कौशल्या को भी हमने देखा। सासु आन अनुहारी, मतलब हमने क्या, हमने क्या देखा कि भाई जो जो हाँ, तो मैंने क्या देखा, सभी लोग मन में उदास हैं, दीन दुखी हैं। सासुओं को दूसरी ही सूरत में देखा। आन अनुहारी, आन माने अदर, अदर अनुहारी, अनुहारी मतलब सूरत, दूसरी ही हालात, अनुहारी माने हालात सूरत, ठीक है, ठीक है, तो दूसरे ही हाल में हमने सासुओं को देखा है। सुनिसीय सपन, सीता जी का स्वप्न देख करके भरे जल लोचन, नेत्रों में, लोचन मीन्स नेत्रों में जल भर लाए। कौन? भगवान राम। भगवान राम समझ गए कि प्रातः काल का यह स्वप्न है, सच तो है ही है। भय सोच बस, और वो शंकाग्रस्त हो गए, शोक के वश में हो गए। सोच विमोचन, जो सोच को के विमोचन है, अर्थात दूसरों के शोक को, दूसरों के शोक को जो छुड़ाने वाले हैं, दूसरों को जो सोच से छुड़ा देने वाले हैं प्रभु स्वयं सोच के वश में हो गए हैं और कहते हैं कि हे लखन भाई लक्ष्मण, सपन यह नीक न होई, ये सपन नीक न होई भैया, ये सपन अच्छा न होई। कठिन कुचाह, कठिन कुचाह सुनाई ही कोई, कठिन कुचाह माने कठोर, कुचाह माने कुसमाचार, कुचाह माने कुसमाचार, खराब समाचार कोई सुनाएगा, हमें कोई बुरा समाचार ही, कोई बैड न्यूज ही लेकर के आएगा। अस कही बंधु समेत नहाने, ऐसा कहकर के बंधु के समेत अर्थात लक्ष्मण के साथ नहाने के लिए चले गए और पूजी पुरारी साधु सम्माने, वहां पर पुरारी अर्थात भगवान शिव की पूजा की और साधुओं को सम्मानित किया, साधुओं को दान दिया। अब आगे देखिएगा, सनमानी सुर मुनि बंदी बैठे, उतर दिशि देखत भये, नभ धूरी खग मृग भूरी भागे, विकल प्रभु आश्रम गए। तुलसी उठे अवलोकी कारनु काह चित सचकित रहे, सब समाचार की रात कोलनी आई ते ही अवसर कहे, सब आई ते ही अवसर कहे। सुनत सुमंगल बैन, सुनत सुमंगल बैन, मन प्रमोद तन पुलक भर, सरद सरोरुह नैन, तुलसी भरे सनेह जल, तुलसी भरे सनेह जल। सन्मान सुर मुनि बंदी बैठे उत्तर दिशि देखत भय। समझिएगा, सन्मानी अर्थात सुर, सन्मानी सुर देवताओं को सम्मान अर्थात देवताओं का पूजन करके, मुनि बंदी मुनियों की वंदना करके बैठे उत्तर दिशा में देखने लगे। उत्तर दिशि, उत्तर दिशा को मुंह करके बैठ गए। नभ धूरी, तो नभ माने आकाश में धूल, खग मृग आकाश में धूल उड़ रही थी, खग मृग यानी कि पक्षी और मृग हिरण यानी मृग उनको कह सकते हो जंगली जीव, भूरी माने अनेकों, भागे, भाग करके विकल व्याकुल होकर के डर के मारे प्रभु आश्रम गए, प्रभु जी के आश्रम में सब चले गए। क्या देखा कि भाई आकाश में धूल का बवंडर है, तमाम पक्षी और पशु व्याकुल होकर भागे प्रभु जी के आश्रम में घुस गए हैं। तो अब फिर कहते हैं तुलसीदास जी कहते हैं उठे अवलोक कारण, तो तुलसी उठे अवलोक कारण, तुलसीदास कहते हैं प्रभु जो राम है ये देख करके उठे अवलोक कारण, कि ये देख उठे अवलोक, ये देख करके उठे कारण काह, ये अलग पढ़िएगा, ये अलग पढ़िए कि कारण काह, आखिर क्या कारण है। चित सचकित रहे, चित सचकित रहे, चित माने अपने चित्त में, हृदय में, सचकित माने आश्चर्यचकित हो गए कि भाई क्या कारण है, कभी भाई पशु पक्षी ये सब हमारे यहां भाग कर नहीं आते थे, आज क्या है, क्या कोई समाचार खराब है। सब समाचार, जितना भी समाचार था, तो किरात वनवासी लोग जो हैं, किरात, ये किरात और भील ये वनवासी वन आदिवासी जातियां हैं वनवासी, तो सब समाचार किरात और कोल, कोल किरात जो वहां की जो कोल भील हैं, उन्होंने आकर के, कोल भीलों ने आते ही अवसर कहे, उसी समय आकर के आ, समाचार सारे बताए, सारा वृत्तांत बताया। सुनत सुमंगल बैन, तो सुमंगल माने बहुत ही कल्याणकारी, बैन माने वचनों को, सुनत माने सुनते ही, मन प्रमोद, उनके मन में प्रमोद यानी प्रसन्नता, और तन पुलक भर, उनके शरीर, उनका शरीर पुलकित हो उठा। पुलकित का अर्थ आप लोग नहीं, आप कहे समझ पा रहे हो, तो पुलकन माने एक सिहरन, जो शरीर में थोड़ा सा रोमांच हो, प्रसन्नता के मारे उसको पुलक कहते हैं, ठीक है, रोए खड़े हो जाना, पुलकित हो जाना। तो तन पुलक भर, शरीर में बेहवलता के कारण शिथिल शरीर में पुलकन सी उनका शरीर में छा गई। शरद सरोरुह, शरद माने होता है शरदकालीन जाड़े के समय का, सरोरुह माने कमल नयन, तुलसी भरे स्नेह जल, यानी कि जो शरद के कमल नयन हैं, शरद ऋतु के कमल नेत्र हैं, वो तुलसीदास जी कहते हैं कि उस भगवान राम के लक्ष्मण के स्नेह जल से भर गए। ठीक है, भगवान राम कह, राम के जो कमल रूपी नेत्र हैं वो प्रेम आंसुओं से भर गए। ठीक है, शरद ऋतु के कमल के समान जो उनके नेत्र हैं वो प्रेम के आंसुओं से उस समय भर गए। और क्योंकि सुना उन्होंने कि भाई लक्ष्मण आ रहा है, भैया लक्ष्मण आ रहा है, ये प्रेम था, ये भाई भाई की मोहब्बत थी, और वो मोहब्बत उसमें सर काटना नहीं था, सर कटाना था एक दूसरे के लिए। ये महाभारत के भाई नहीं थे, ये राम के भाई थे, ये रामायण कालीन भाई थे।
जिसकी कल्पना आज के युग में असंभव प्रतीत होती है। ऐसे भाई थे। फिर वो कहते हैं कि अब वो वो कहते हैं भरत को भरत को राजमद हो गया, भरत को राजमद। तो अब यहां पर देखिए बीच में प्रसंग आपका नहीं दिया गया, थोड़ा सा शॉर्ट कर कर दिया गया है। तो अब ये कहते हैं कि भरत ही हो। अब यहाँ पे लक्ष्मण जी गुस्सा होते हैं, कहते हैं उसको राजमद हो गया है और वो भरत हमारे यहाँ सेना लेकर के आ रहा है और वो हमको क्या करेगा, उसको राजमद से वो बहुत ज़्यादा भर गया है, सेना लेकर के हम लोगों को मारने आ रहा है। लक्ष्मण थोड़ा एंग्री मैन थे, गुस्सा हो जाते थे, तुरंत क्रोधित हो जाते थे, तुरंत उनको डाउट हो जाता था। तो कहा अरे यार वो लक्ष्मण आ रहा है, वो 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 भरत आ रहा है, भरत वो सेना लेकर के आ रहा है, सॉरी भरत सेना लेकर के आ रहा है और वो हम लोगों को मार देगा, वो भरत उसको राजमद हो गया है, राज में अंधा हो गया है और हम लोगों को कत्ल कर देगा, मर्डर कर देगा। ऐसा करते हैं, लाओ धनुष बाण, भाभी जी, भाभी माँ धनुष बाण कहाँ है, उठाओ जल्दी, मैं मार देता हूं भरत को। तो अब राम जी यहां पर कहते हैं, क्या कहते हैं, भरत ही हो ही न राज मधु, विधि हरिहर पद पाए, कबहू की कांजी सी करनी, क्षीर सिंधु बिन साए। लक्ष्मण भरत ही होई न राज मधु। ए लक्ष्मण सुनो, भरत ही होई न राज मधु, विधि हरि हर पद पाए, और कबहू की कांजी सी करनी, क्षीर सिंधु बिन साए। यानी कि भरत को राजमद नहीं हो सकता, भरत को राज का अहंकार नहीं हो सकता। भरत चाहे विधि यानी ब्रह्मा, हरि विष्णु, हर शिव, हर माने शिव, हरि माने विष्णु, विधि माने ब्रह्मा, चाहे ब्रह्मा विष्णु महेश का स्थान पाई प्राप्त कर ले, लेकिन भरत को राजमद नहीं होता। ये मेरा दिल कहता है, राम कहते हैं मेरा दिल कहता है कि भरत ही हो ही न राजमधु, भरत को राजमद नहीं हो सकता, भरत राज में अंधा नहीं हो सकता, भरत को राजमद कभी सता ही नहीं सकता, राज्य का मद उसके अंदर आ ही नहीं सकता, चाहे उसको ब्रह्मा विष्णु महेश का पद दे दिया जाए, चाहे वो ब्रह्मा विष्णु महेश पे अपॉइंटमेंट हो जाए उनके पदों पर, लेकिन भरत को राजमद नहीं होगा, क्योंकि कबहू कभी कांजी सीकरनी। अभी कांजी क्या होता है और सीकरन क्या होता है <coughs> आप समझिए। कांजी माने सिरका कह लो, एसिटिक एसिड कह लो, या फिर तेजाब कह लो, या खट्टा पदार्थ कह लो, या नींबू का रस कह लो। कांजी का मतलब होता है खट्टा पदार्थ, ठीक है। तो कबहू की कांजी सीकरन, सीकर माने होता है बूंद। कभी सिरके की बूंद से क्षीर सिंधु अर्थात दूध का सागर, क्षीर माने दूध, क्या दूध का सागर क्षीर सागर बिनसाय माने नष्ट हो जाएगा? क्या सिरके की एक बूंदों से, सिरके की दो चार बूंदों से कभी भी क्षीर सागर का दूध नहीं फट जाएगा कि अरबों खरबों लीटर दूध हो, उसमें एक बूंद, दो बूंद, चार बूंद, दस बूंद सिरके की डाल दो, खटाई डाल दो, तो क्या खटाई की 10-12 बूंदे डाल दो तब भी क्या पूरे समुद्र वो दूध से भरा हुआ तो क्या वो फट जाएगा दूध, उसमें पनीर नहीं बनेगा? ये भूल है आपकी लक्ष्मण। तो भरत को राजमद नहीं हो सकता है। भरत चाहे ब्रह्मा का पद पा जाए, भरत चाहे विष्णु का पद पा जाए, भरत चाहे महेश का पद पा जाए, लेकिन उसको राजमद नहीं हो सकता, क्योंकि कभी खटाई की दो चार बूंदों से क्षीर सागर नष्ट नहीं होता। फिर उदाहरण देते हैं। अब यहां पर उदाहरण है कि मतलब भरत को राजमद हो ही नहीं सकता। विभिन्न प्रकार से समझाते हैं, विभिन्न प्रकार के उदाहरण देकर कहते हैं। क्या कहते हैं कि तिमिरु तरुण तरनिहि मकु गिलई, गगनु मगन मकु मेघहि मिलई, गोपद जल बूढ़ई घट जोनी, सहज क्षमा बरु छाड़ई छोनी, मसक फूंक मकु मेरु उड़ाई, होई न नृप मधु भरत ही भाई। तीन लाइनों में समझिए पहले कि तिमिरु तरुण तारानी मकु गिलई। तिमिर माने अंधकार, तरुण माने मध्यान्ह के, जो मध्य का होता है, मध्य मतलब मध्यान्ह काल का, दोपहर का सूर्य सबसे अधिक चमत्कृत होता है, तो वो कहते हैं तिमिरी तरुण। तरुण तारिणी ही, तरनी ही, तरनी ही माने होता है सूर्य, तरुण माने जवान कह सकते हो, मध्यान्ह का मिडिल सूर्य कह सकते हो। मकु गिलई, चाहे अंधकार मध्यान्ह के सूर्य को निगल जाए। मकु गिलई, मकु माने चाहे, मकु माने चाहे, चाहे अंधकार मध्यान्ह के सूर्य को निगल जाए। गगनु मगन मकु मेघ ही मिलई। गगन माने आकाश, और चाहे आकाश बादलों में जाकर समा कर मिल जाए। मकू चाहे गगनु आकाश मग्न मगन हो जाए, मगन होकर के मेघों में मिल जाए। आकाश चाहे मगन होकर के मेघों में मिल जाए, और गोपद गैया के पैर से खुदे हुए गड्ढे के जल में बूढ़ई घट जोनी। घट जोनी का मतलब होता है घट योनि, और घट योनि का मतलब होता है घड़े से उत्पन्न, और घड़े से उत्पन्न कौन? घड़े से कौन उत्पन्न था? अगस्त्य ऋषि, जिन्होंने समंदर पी लिया था।
तो कहते हैं कि चाहे गोपद गौओं के पैर के जगह के बराबर भरे हुए खुर के, खुर के जल में, खुर के निशान के जल, खुर के गड्ढे में भरे हुए जल में चाहे घटयोनी अगस्त्य ऋषि डूब जाएं और सहज क्षमा, सहज क्षमा और चाहे सहज क्षमा, मतलब सहज क्षमा माने स्वाभाविक, सहज माने स्वाभाविक, क्षमा माने सहनशीलता, चाहे अपनी सहज क्षमा, सहज स्वाभि, सॉरी, सहज क्षमा माने, क्षमा माने क्षमाशीलता, ठीक है, क्षमता। बरु छाड़ई छोनी, छोनी माने होता है पृथ्वी, और चाहे पृथ्वी अपनी सहज स्वाभाविक सहनशीलता, क्षमा माने सहनशीलता को छोड़ दे, मसक फूंक, मच्छर की फूंक से मकु चाहे मेरु सुमेरु पर्वत उड़ाई उड़ जाए, होई न नृपमदु लेकिन राजमद भरत ही भाई। हे भाई, मेरे भरत भाई को राजमद नहीं हो सकता, राज्य का अहंकार, राज्य का घमंड मेरे भरत भाई को नहीं हो सकता है। <clears throat> समझ में आया? लखन तुम्हारे सपत पितुआना, सूचि सुबंधु नहीं भरत समाना। लखन तुम्हारे शपथ पितु आना, वो क्या कहते हैं? लखन तुम्हारे शपथ पितु आना, सूचि सुबंधु नहीं भरत समाना। यानी हे लक्ष्मण, तुम्हारी शपथ और पिताजी की सौगंध खाकर कहता हूं, लखन तुम्हारे शपथ, हे लखन तुम्हार शपथ है, हे लक्ष्मण तुम्हार कसम है, पितुआना पिताजी की भी है, हम पिताजी की और तुम्हारी कसम खा के कहते हैं शुचि, शुचि माने पवित्र, सुबंधु, सुबंधु अच्छा भाई, सुबंधु अच्छा भाई, नहीं भरत समाना, भरत के समान, भरत के समान कोई पवित्र और सुबंधु इस धरा पर नहीं है। हे लखन, मैं तुम्हारी शपथ खा के कहता हूं और साथ में पिताजी की भी खा के कहता हूं कि इतना पवित्र बंधन, इतना पवित्र भाई, इतना पवित्र बंधु इस धरती पर भरत के समान और कोई नहीं है। सगुन खीरु अवगुन जलु ताता, मिलई रचई पर पंचु विधाता। भरतु हंस रवि बंस तड़ागा, जन्म कीन गुण दोष विभागा।
गही गुण पय तजि अवगुण बारी, निज जस जगत कीन उजियारी। कात भरत गुणशील सुभाऊ, प्रेम पयोधि मगन रघुराऊ, प्रेम पयोधि मगन रघुराऊ। समझिएगा, सगुन क्षीरु अवगुण जलु ताता। वो क्या कहते हैं कि हे तात लक्ष्मण, हे भाई लक्ष्मण सुनो, सगुन खीर, सगुन खीर मतलब गुण रूपी दूध, सगुन खीर सगुण दूध, दूध सगुण दूध, अवगुण जलु ताता। हे तात, ताता मतलब हे तात, हे भाई, तात के तमाम, तात माने पिता, तात माने भाई, तात माने बंधु, तात माने मित्र, तात माने पुत्र, तात के अर्थ हैं तमाम। तो तात हे तात मतलब जैसे आप डियर बुला लेते हैं किसी को भी, हाय डियर, वैसे तात होता है। तो जलु ताता, जलु ताता, हे तात, अवगुण का जल और सगुण की खीर। जैसे गुण रूपी दूध और अवगुण रूपी जल को मिला करके मिलई रचई परपंच विधाता, जैसे विधाता इस प्रपंच को रचता है, जैसे गुण रूपी दूध और अवगुण रूपी जल को मिला करके विधाता इस दृश्य को, इस प्रपंच को, इस जगत को, इस संसार को रचता है। भरतु हंस रविवंश तड़ागा, भरतु हंस रविवंश तड़ागा, परंतु भरत ने भरत रूपी हंस, रविवंश माने सूर्यवंश अर्थात रघुवंश, तड़ागा माने तालाब, परंतु भरत ने सूर्यवंश रूपी तालाब में हंस रूप जन्म लेकर के, जन्म कीन्ह गुण दोष विभागा, जन्म लेकर के गुण और दोष में विभाग कर दिया है, अलग कर दिया है। अब आप समझिए कि इस संसार में गुणों और अवगुण को मिला करके ब्रह्मा जी ने, विधाता ने इस संसार को गुण और गुण और अवगुण को मिक्स करके बनाया है। देखिए, इस संसार में गुण और अवगुण को मिक्स करके किसने बनाया? विधाता ने बनाया। हे लक्ष्मण तात सुनो, जैसे सगुण रूपी दूध, गुण रूपी दूध और अवगुण रूपी जल को मिला करके, मिलई मिला करके प्रपंच, इस विधाता ने प्रपंच अर्थात इस संसार को बनाया है, इस मिथ्या जगत को बनाया है। लेकिन चूंकि उन्होंने बनाया है, लेकिन भरत हंस, भरत रूपी हंस, रविवंश माने सूर्य सूर्यवंशी सरोवर में, सूर्यवंशी सरोवर में भरत रूपी जो हंस है, उसने जन्म जन्म लेकर के कीन गुण दोष विभागा, उसने जन्म लेकर के गुण और दोष में विभाग कर दिया है, गुण और दोष में बंटवारा कर दिया है, गुणों को अलग कर दिया और दोषों को अलग कर दिया है। गही गुण पय तजी अवगुण बारी, उसने जैसे दूध का दूध और पानी का पानी हंस कर देता है, तो गही गुण उसने गुणों को तो गह कर ग्रहण कर लिया और पय गहि गुण पय, गुण रूपी दूध को तो पय माने दूध, तो गुण रूपी दूध को उसने गही, गही माने, गही माने, गही माने ग्रहण कर लिया। गही गुण पय, गुण रूपी दूध ग्रहण कर लिया। तज अवगुण बारी, अवगुणों रूपे बारी, वारी माने जल, वारी, वारी का अर्थ है ना वारी, वारी मीन्स जल होता है ना, तो वारी का वारी हो गया, बारी, तो वारी का बारी, तो बारी अर्थात अवगुण रूपी जल को त्याग करके उसने गुण रूपी दूध को ग्रहण किया है। निज जस जगत कीन उजियारी, निज जस अपने यश से, जस माने यश, यश माने कीर्ति, अपने यश से जगत में कीन्हा है उजाला, इस संसार में उसने उजाला किया है। तो कहत भरत गुणशील स्वभाव, भरत के गुण शील और स्वभाव को कहते कहते प्रेम पयोधि, प्रेम के समुद्र में, सागर में मगन रघुराऊ, प्रेम के सागर में रघुराऊ अर्थात भगवान राम मगन हो गए। बस बच्चों आज के लिए मैं इजाजत चाहूंगा, क्योंकि मसला ये है फिर बहुत लंबा टाइम हो जाएगा और आप भी ऊब जाएंगे और हम भी ऊब जाएंगे, इसलिए थकान महसूस होने लगती है, क्योंकि अगर इतना कायदे से ना पढ़ाया जाए, इतना गूढ़ अर्थ इतना अच्छे से ना बता दिया जाए तो टाइम ना लगे, सीधा सीधा बताऊं। लेकिन आपको विभिन्न प्रकार से समझाना। चलिए मैं एक बार आप सभी की कमेंट पढ़ लेता हूं, तत्पश्चात मैं विराम देता हूं आज अपनी वाणी को। आज के लिए इतना ही रखूंगा, ठीक है, फिर कल मिलेंगे। चलिए देखते हैं कौन कौन लोग जुड़े हमारे साथ। अगर आप सभी की इच्छा है तो आज ही पढ़ा देंगे भाई। हैप्पी नवरात्रि आर्यन, पलक पांडे, अमित राजभर, आयुष मिश्रा, सौम्या, साक्षी मिश्रा, मन्नू यादव, मोहित कुमार। हमारा कमेंट नहीं पढ़ा है। अरे अब हम कमेंट पढ़ना शुरू किए हैं तो आपकी पढ़ लेंगे कमेंट। आर्यन तिवारी, हाँ पहले चलता था बट अब नहीं चलता सिस्टर। क्या भैया? सर डेली क्लास लीजिए, मैं डेली लूँ। हाँ बिल्कुल पलक पांडे, दिक्कत नहीं, अब डेली। सर ग्यारह की डेली टाइम बता दो। और सात बजे भैया, सात बजे आ जाओ। राहुल बिंद जी और Amit Rajbhar, I am join sir. हाँ फिर ठीक है, ज्वाइन कर लीजिए। विनोद कुमार है, गोलू कुमार है, मजा आ गया। मजा नहीं आएगा तो फिर बिल्कुल बेकार है पढ़ाना। मन्नू यादव जी कहते हैं मजा आ गया, दोनों लोग साथ में कहते हैं मजा आ गया, दोनों लोग साथ पढ़ रहे हैं ना, सबका साथ सबका विकास कर रहे हैं। मैं बोलने ही वाली थी, बस करें thanks. ठीक है चलिए सौम्या, बहुत अच्छा है। छोटे छोटे खंडों में हमको पढ़ना है, बहुत लंबा नहीं क्लास क्लास फिर इसको कल इसी प्रकार इसी यहीं से आपको दोहा संख्या छः से कल मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है, पार्ट टू में, ठीक है, दो पार्ट हो जाएंगे, बहुत अच्छा रहेगा। आप सभी लोग पेंसिल लेके मीनिंग लिख लिया करो। आयुष मिश्रा, मोहित कुमार, चर्चित शुक्ला, भाई बहुत चर्चित हैं आप। सर ये साहित्यिक हिंदी का लेसन नहीं, दोनों को, साहित्यिक और सामा, सामान्य दोनों लोगों के लिए है। भानु सिंह है, आकाश निषाद, सुनील राज हैं। चलिए, अरे चले का यार टाइम नहीं था, चले का आज कहीं कहीं जाते नहीं भैया। अब देखो आप रेगुलर रहते हैं क्लास, और दो तीन दिन हमारे यहाँ नेट बंद रहा, तो नेट बंद होने की वजह से दो थोड़ा दिक्कतें आ गई थी, है ना राहुल बिंद जी।
वाल्मीकि को आप सुने हैं का? मोहित कुमार कहते हैं वाल्मीकि की तरह पढ़ा, वाल्मीकि को सुने थोड़ी ना आप। चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहां वो चले गए। कौन जो पढ़ाते थे। चलिए, हाँ बिल्कुल एक एक शब्दों का अर्थ बताने की कोशिश करते हैं। कुछ शब्द ऐसे हो ही नहीं सकते जो मैं अर्थ ना बताऊं, ठीक है। तो मैं हर संभव प्रयास करता हूं कि निन्यानवे प्रतिशत आपको निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे परसेंट अर्थ मिल जाए हर एक शब्द का। कभी कभी हो जाता ना। चलिए अमित राजभर भाई, हम सभी को प्रेम करते हैं, है ना। Akash Nishad, love you too. चलिए ठीक है, बिल्कुल राहुल बिंद जी आपकी भावनाओं की कदर करते हैं। आ, हम हैं मोहित कुमार जी, हम हैं सीतापुर से। चलिए ठीक है। आयुष मिश्रा, आशीष यादव, मैं टेट की तैयारी करूं तो हिंदी संस्कृत भूगोल सही रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा, काहे नहीं सही रहेगा। टेट की तैयारी तब करोगे जब ग्रेजुएशन हो जाए, ग्रेजुएशन के बाद डीएलएड बीटीसी करो या फिर बीएड करो, तभी तो टेट होगा। मन्नू यादव, चलिए थैंक्स फॉर जुड़िंग। <laughs> जुड़िंग मतलब जुड़ने के लिए धन्यवाद।